Hello everyone, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Basic Concept Of Hacking के बारे में। देखते हैं कि Hacking के क्या क्या जो है वो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं और मैंने कुछ यहाँ पर पॉइंट जो है वो नोट डाउन करे हैं, वो पॉइंट के हिसाब से मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो, इससे हो गया ताकि फ्यूचर में आने वाली काफ़ी अमेजिंग वीडियोस आप मेरी देख सकते हो। पहले नंबर पे आता है वल्नरेबिलिटी। वल्नरेबिलिटी जो है वो एक वीकनेस या फिर गैप होता है एक सिक्योरिटी सिस्टम में, या फिर वो नेटवर्क भी हो सकता है या फिर एप्लीकेशन। अब इस वल्नरेबिलिटी को हैकर क्या करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं और फिर उसको जो है वो अनऑथराइज तरीके से एक्सेस ले लेते हैं। इसको जो कहते हैं इसको वल्नरेबिलिटी कहते हैं। अब अगर दूसरे पॉइंट की बात करूँ तो वो आता है फुट प्रिंटिंग के बारे में। फुट प्रिंटिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें इंफॉर्मेशन गैदरिंग किया जाता है। अब इसमें जो है वो इंफॉर्मेशन गैदरिंग कर रहे हैं, वो हो सकता है कि कोई टारगेटेड सिस्टम हो सकता है या फिर एप्लीकेशन भी हो सकता है। अब जैसे ही अगर वीकनेस मिल जाती है हैकर को, then वो क्या करेगा, अनऑथराइज तरीके से एक्सेस ले लेगा। तो फुट प्रिंटिंग का काम इसलिए किया जाता है। अब अगर आपसे थर्ड नंबर की पॉइंट करूँ तो वो है social engineering. Social engineering is the process of manipulating people, और फिर वो क्या करते हैं, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन निकलवाना, या फिर ये भी हो सकता है कि सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना, मतलब कि सिस्टम को जो है वो हैक कर लेना। तो सोशल इंजीनियरिंग का ये यूज़ किया जाता है। अगली चीज़ है backdoor. Backdoor is a hidden entry point into a system, या फिर वो नेटवर्क या फिर एप्लीकेशन भी हो सकता है। अगर हैकर ने एंट्री ले लिया तो एंट्री लेने के बाद हैकर क्या करेगा, then वो अनऑथराइज तरीके से एक्सेस ले लेगा और फिर हो सकता है कि हैकर जो है वो अनऑथराइज तरीके से एक्सेस लेने के बाद गलत जो है वो यूज़ कर सकता है आपके एप्लीकेशन या फिर आपके जो है वो नेटवर्क से। इसको जो है वो बैकडोर कहते हैं। अगले पॉइंट की बात करूँ तो वो आता है मालवेयर। अब मालवेयर हो सकता है कि कोड या फिर कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है जिससे बेसिकली सिस्टम को जो है वो हार्म पहुंच सकता है। इसके अंदर वायरसेस हो सकते हैं, वॉर्म्स हो सकते हैं या फिर ट्रोजन भी हो सकते हैं। तो ये बेसिकली अदर टाइप की जो है वो मलेशियस सॉफ्टवेयर भी होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होते हैं हमारे सिस्टम के लिए। तो ये होता है मालवेयर। अब अगले पॉइंट की बात करूँ तो वो है डेनियल ऑफ सर्विस, जिसको जो है वो डॉस अटैक भी कहा जाता है। DOS attack that aims to disturb the normal functioning system. DOS attack का बेसिकली काम यही होता है कि जो नॉर्मल फंक्शनिंग सिस्टम है या फिर नेटवर्क है या फिर एप्लीकेशन है, तो उसमें जो है वो डिस्टर्ब करना, या फिर उससे लोग क्या करते हैं कि ओवरवेलमिंग करेंगे या फिर जो है वो फेक ट्रैफिक जनरेट करेंगे। उससे क्या होगा कि वो ऐप या फिर वो वेबसाइट है जो अनअवेलेबल हो जाएगी उस यूज़र के लिए। तो डॉस अटैक का जो है वो बेसिकली इसलिए यूज़ किया जाता है। अगले पॉइंट की बात करूँ तो man in the middle attack. ये अटैक यूज़ किया जाता है इंटरसेप्ट करने के लिए। अगर दो लोग कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उसमें से सेंसिटिव इंफॉर्मेशन निकलवाने के लिए।
या फिर हो सकता है कि उस कम्युनिकेशन को मैनिपुलेट करना खुद के फ़ायदे के लिए। तो basically man in the middle attack इस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। ओके गाइस, तो उम्मीद करता हूँ जितने पॉइंट मैंने आपके सामने रखे वो उतने पॉइंट आपको समझ आ गए होंगे। और मैंने वीडियो को काफ़ी जो है वो छोटा ही रखा है, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा लंबी वीडियो बनाना और फालतू की उस चीज़ के ऊपर टॉपिक के ऊपर और ज़्यादा बहस करना। तो जो मेन टॉपिक्स है जिससे आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए वही टॉपिक मैंने आपके सामने रखे। एंड I really hope कि आपको ये वीडियो समझ आई रहेगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना and don't forget to subscribe. मिलता हूँ फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर।